हेलो, जय हिंद एवरीवन। तो सभी का स्वागत है discrete mathematics के इस लेक्चर वन के अंदर। तो आज हम स्टार्ट करने वाले हैं discrete mathematics अपना। कल थोड़ा सा इसकी यूनिट हमने सिलेबस हमने देखा था इसका, तो आज से स्टार्ट कर देते हैं। तो सबसे पहले हम जो आपका discrete mathematics है, discrete मैथ्स, discrete मैथ्स जो है आज हम शुरू कर रहे हैं। discrete का मतलब यहाँ पर क्या है? यहाँ पर discrete का मतलब है डिसकंटिन्यूस, यानी कि नॉन कॉन्टिन्यूस, डिसकंटिन्यू, डिसकंटिन्यू यानी कि लगातार नहीं है, यानी कि लगातार नहीं है। जैसे जैसे कि मैं कहूँ टू, टू के बाद थ्री, ये लगातार वैल्यू नहीं है, यानी कि टू पॉइंट फाइव नहीं है, टू के बीच में, टू और थ्री के बीच में जितनी वैल्यू आएंगी वो शामिल इसके अंदर नहीं है, ठीक है। तो इसके अंदर जो चीज़ें हम पढ़ने वाले हैं discrete मैथ्स के अंदर, वो सबसे पहले हम पढ़ेंगे सेट्स पढ़ेंगे, ठीक है ना, सेट्स पढ़ेंगे इसके अंदर। तो सेट होता क्या है? जो आपका सेट होता है वो क्या होता है? सेट होता है आपका, it is it is collection of, it is collection of objects, collection of objects. Object का जो कलेक्शन है वो सेट कहलाता है, ठीक है ना। लेकिन इसको डिफाइन किया जा सकता है, इट इज अनऑर्डर्ड भी कह सकते हो, unordered, unordered collection of object, या ये ऑर्डर्ड भी हो सकती है, वैसे देखा जाए तो ऑर्डर्ड भी हो सकती है, ठीक है ना। और ऑब्जेक्ट जो होते हैं वो आपके डिफरेंट ऑब्जेक्ट ही होते हैं, ठीक है ना। अगर इसको बिल्कुल सुधरा हुआ रूप इस डेफिनेशन का लिखें तो हम ये लिख सकते हैं it is unordered collection of different object. हालांकि ये ऑर्डर्ड भी हो सकते हैं, ठीक है ना, बट डिफरेंट होते हैं ये श्योर है। क्या होते हैं? डिफरेंट होते हैं, ठीक है ना। तो सेट के जो एग्जाम्पल हैं वो क्या रहेगा, जैसे कि सेट का आपका जो एग्जाम्पल है वो क्या रहेगा, जैसे मैं कहूँ वी एक सेट है जिसके अंदर वोवल्स शामिल हैं। वी एक सेट है जिसके अंदर क्या चीज़ें शामिल हैं, वोवल शामिल हैं भाई। इस तरीके से ये क्या है, एक सेट है। V is a set of vowels. हम क्या लिखेंगे, V is a set of vowels. V एक वोवल्स का क्या है, सेट है भाई। वी क्या है, वोवल का सेट है भाई। तो इस तरीके से हम कोई भी सेट जो है वो बना सकते हैं। दो तीन सेट मैं बनाता हूँ, आपने बताना उनमें से कौन सा गलत है और वीडियो पॉज करके आपने सोचना है। जैसे कि मैं कहूँ ए एक सेट है जिसके अंदर क्या पड़ा है, वन टू थ्री फोर, ये इसके अंदर एलिमेंट है। इसके अंदर जो वैल्यू होगी, किसी भी सेट के अंदर कोई वैल्यू पड़ी है उसको हम एलिमेंट कह सकते हैं और मेंबर कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? एलिमेंट कह सकते हैं, या इसको हम क्या कह सकते हैं? मेंबर कह सकते हैं भाई, मेंबर, ठीक है ना। एलिमेंट हो सकते हैं ये और क्या हो सकते हैं? मेंबर हो सकते हैं भाई, ठीक है। इसके बाद आपका है, जैसे कि मैं एक सेट ले रहा हूँ बी, सेट ले रहा हूँ बी, इसमें लिखा है मैंने राम लिखा है इसके अंदर, इसके अंदर मैंने श्याम लिखा है, श्याम लिख देता हूँ, चलो मैं कोई बात नहीं, स्पेलिंग डज नॉट मैटर। इसके बाद मोहन लिखा है मैंने इसके अंदर, मोहन। तो इनमें से कौन सा सेट सही नहीं है, यानी कि सेट सही नहीं है तो वो बताना है आपने। सी जो है वन है, कॉमा एक्स है, कॉमा डी है और कॉमा राम है, ठीक है ना। तो आपने बताना है इनमें से कौन सा सही नहीं है। और डी जो है आपका वो सेट है आपका one comma two comma two comma three comma four comma four. तो ये इनमें से कौन सा सेट आपका सही नहीं है। पहले में एक दो तीन चार एलिमेंट या मेंबर कह सकते हैं, दूसरे में राम श्याम और मोहन है, तीसरे में आपका डिफरेंट डिफरेंट है, वन एक्स है, डी है, राम है, और चौथे में आपका वन डबल यानी कि टू टू थ्री फोर फोर है। तो ये आपका सही है सेट हो सकता है, ये भी आपका सही है, ये भी आपका सही है, ये थोड़ा आपका गलत हो जाएगा क्योंकि सेट के अंदर जो है क्या नहीं हो सकती है, सॉरी डुप्लीकेट वैल्यू शामिल नहीं हो सकती है। क्या शामिल नहीं हो सकता है? डुप्लीकेट वैल्यू शामिल नहीं हो सकती है। इसको हम इस तरीके से लिख सकते थे, यानी कि ये इस तरीके से ही आएगा, one two three four, one two three four इस तरीके से आएगा, ठीक है ना। कुछ सेट ऐसे हैं जिनको हम स्पेशली डिनोट करते हैं अलग अलग तरीके से, जैसे कि एन से डिनोट करते हैं हम सेट ऑफ नेचुरल नंबर को। सेट ऑफ नेचुरल नंबर जो है, सेट ऑफ नेचुरल नंबर को हम एन से डिनोट करते हैं, ठीक है ना। सेट ऑफ नेचुरल नंबर को, जो कि आपके one comma two comma three comma and so on हो सकते हैं, ठीक है ना। जेड से हम डिनोट करते हैं सेट ऑफ इंटीजर को, जेड से डिनोट करते हैं हम सेट ऑफ इंटीजर को भाई, ठीक है ना। सेट ऑफ इंटीजर नंबर को हम डिनोट करते हैं, जैसे कि minus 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 two minus one and one two three इस तरीके से एंड सो ऑन। तो सेट ऑफ इंटीजर नंबर होते हैं। और z प्लस से डिनोट करते हैं हम सेट ऑफ पॉजिटिव इंटीजर को, सेट ऑफ पॉजिटिव इंटीजर को हम डिनोट करते हैं z प्लस से, ठीक है ना।
सेट ऑफ पॉजिटिव इंटीजर भाई, ठीक है ना, चाहे वो one two three and so on इस तरीके से वैल्यू दी गई हो। इसके बाद हम आर से डिनोट करते हैं रियल नंबर को, आर से डिनोट किए जाते हैं real number, set of real number भाई, ठीक है ना, set of real number denote किए जाते हैं, ठीक है, set of real number. Q से डिनोट किए जाते हैं सेट ऑफ, क्यू से डिनोट किए जाते हैं set of rational number, rational number denote किए जाते हैं, ठीक है। और सी से डिनोट किए जाते हैं सेट ऑफ, सी से डिनोट किया जाता है set of complex number, set of complex number denote किए जाते हैं सी से। तो इस तरीके से ये पर्टिकुलरली एन डिनोट करेगा Z, Z plus R, Q और सी, इस तरीके से हम इनको डिनोट करेंगे। इन ये अगर सेट है तो इनको इन नामों से हम डिनोट करेंगे भाई, ठीक है ना। तो अब आ जाती है बात, सेट को हम दो से तीन तरीके से डिनोट कर सकते हैं। सेट को जो है हम दो से तीन तरीके से डिनोट कर सकते हैं। पहली फॉर्म है आपकी रोस्टर फॉर्म है। कौन सी फॉर्म है? रोस्टर फॉर्म है भाई पहली आपकी। दूसरी फॉर्म है आपकी सेट बिल्डर फॉर्म। कौन सी फॉर्म है? सेट बिल्डर फॉर्म है दूसरी आपकी। और तीसरी जो फॉर्म है आपकी वो है वेन डायग्राम की फॉर्मेट। कौन सा फॉर्मेट है? वेन डायग्राम का फॉर्मेट है भाई। यानी कि सेट को हम तीन तरीके से जो है दर्शा सकते हैं, तीन तरीके से शो कर सकते हैं। तो सबसे पहले आता है आपका रोस्टर। जो हमने फॉर्मेट लिखा था ये रोस्टर था, जो हमने ये फॉर्मेट लिखा था पहले ये रोस्टर फॉर्मेट है। कौन सा फॉर्मेट है? ये रोस्टर फॉर्मेट है जो हमने स्टार्टिंग से सीखा। ये कौन सा फॉर्मेट है? रोस्टर फॉर्मेट है। इसमें जैसे कि मैं एक सेट ले लेता हूँ, ओ सेट ले लिया मैंने, जिसके अंदर वन थ्री फाइव सेवन और नाइन मैंने इसके अंदर ले लिए हैं, ठीक है ना। ये रोस्टर फॉर्मेट है, ठीक है ना। इसके अंदर है क्या, इसको सेट बिल्डर में हम जो लिखेंगे तो कैसे लिखेंगे, तो ये जो ऑर्डर ऑफ ओड नंबर का सेट है, ये ओड नंबर के सेट के अंदर एक्स एलिमेंट है। क्या है? एक्स एलिमेंट है जो कि बिलोंग्स करते हैं किससे? जेड प्लस से। जेड प्लस यानी कि पॉजिटिव इंटीजर है। क्या है ये सारे के सारे? पॉजिटिव इंटीजर है ये, ठीक है ना। पॉजिटिव इंटीजर है जो कि पॉजिटिव इंटीजर तो हैं, लेकिन आपका है क्या, जो x है वो आपके ओड है। x क्या है आपके? ओड है, और क्या है? एंड लेस देन टेन है। एंड क्या है? लेस देन टेन है भाई, ठीक है ना। लेस देन कितने हैं? टेन है, और दस से क्या है आपके ये छोटे हैं भाई, दस से छोटे हैं भाई, ठीक है ना।
तो ये आपका कौन सी फॉर्मेट बन जाएगा, ये आपकी सेट बिल्डर फॉर्मेट बन जाएगी, ठीक है ना। कौन सी फॉर्मेट बन जाएगी, सेट बिल्डर फॉर्मेट बन जाएगी। और वेन डायग्राम की जब बात करेंगे तो ये पूरे नंबर होते हैं और इन नंबरों के बीच में एक सेट है, इन नंबरों के बीच में क्या है, एक सेट है अपने पास जो कि ओड सेट यानी कि ओ सेट है। इसके अंदर पॉजिटिव इंटीजर नंबर है, चाहे वो एक हो, चाहे वो तीन हो, चाहे पाँच हो, चाहे सात हो, चाहे नौ हो, ओड नंबर है। Odd positive integer less than ten है, ये odd positive integer less than ten है। तो इस तरीके से भी लिखा जा सकता है रोस्टर फॉर्मेट में, सेट बिल्डर फॉर्मेट में भी लिखा जा सकता है और वेन डायग्राम में भी लिखा जा सकता है। जैसे अपना वी सेट था, कौन सा सेट था, वी सेट था। वी सेट में ए था, ई था, आई था, ओ था और यू था, ठीक है ना। We set set of vowel था, तो हम यहाँ पे लिखेंगे V is a set of, V is set of X, यानी कि एक्स जो है वो बिलोंग्स करते हैं, किससे बिलोंग्स करते हैं, आपके अल्फ़ाबेट से बिलोंग करते हैं। X belongs to alphabet, X belong to alphabet, यानी कि सारे के सारे अल्फ़ाबेट उसके अंदर शामिल हैं। और ये जो है आपके क्या है, X, X is vowel, X is क्या है, वोवल है भाई। एक्स क्या है आपके सारे के सारे वोवल्स हैं भाई, ठीक है ना। एक्स आपके वोवल्स हैं। और वेन डायग्राम में जब हम इसको डिनोट करेंगे वेन डायग्राम में, तो वेन डायग्राम में अल्फ़ाबेट सारे के सारे बाहर रहेंगे और यहाँ पर, यहाँ पर आ जाएंगे आपके वोवल्स। वोवल्स में क्या क्या आ गए, ए आ गया, ई, आई, ओ, यू जो है इसके अंदर शामिल हो गए। तो इस तरीके से हम इनको लिखेंगे भाई, ठीक है ना। इस तरीके से हम इन चीज़ों को लिखेंगे। इसके बाद आते हैं हम इसके अंदर एम्प्टी व नल सेट। अगर हम देखें नल सेट कौन सा होता है और सिंगलटन सेट। नल सेट होता है एम्प्टी सेट, कौन सा होता है, एम्प्टी सेट भाई, एम्प्टी सेट नल सेट होता है जो उसको जो है या तो फाई से डिनोट किया जाता है या फिर खाली ब्रैकेट से डिनोट किया जाता है। इन ब्रैकेट से ही डिनोट, या तो इससे डिनोट किया जाता है या इससे डिनोट किया जाता है। अगर इस तरीके से लिखा है, इस तरीके से अगर लिखा है तो ये नल सेट नहीं है, ये गलत हो जाएगा। नल सेट, सेट के अंदर फाई पड़ा है, ये नल नहीं है, तो ये कौन सा हो जाएगा फिर, ये आपका सिंगलटन सेट हो जाएगा। क्या हो जाएगा, सिंगलटन सेट हो जाएगा भाई, सिंगलटन सेट, यानी कि जिसके अंदर सिर्फ एक एलिमेंट हो, जिसके अंदर सिर्फ क्या हो, एक एलिमेंट, ओनली वन एलिमेंट हो जिसके अंदर, ओनली क्या हो, वन एलिमेंट हो जिसके अंदर, वो आपका क्या हो जाएगा, सिंगलटन सेट हो जाएगा। तो इसके बाद ये क्वेश्चन है आपके आज के, तो ये जो है आज के आपके क्या है, क्वेश्चन है।
एक क्वेश्चन है राइट द सेट, एक सेट दिया हुआ है, ए कोई सेट है जिसमें one four nine sixteen twenty five है, इसको आपने सेट बिल्डर फॉर्मेट में लिखना है। किस फॉर्मेट में लिखना है इसको आपने सेट बिल्डर फॉर्मेट के अंदर आपने लिखना है, ठीक है ना। तो इसको कैसे लिख सकते हैं हम कि ए जो है आपका ये एक ऐसा सेट है जिसमें x कोई भी एलिमेंट पड़े हैं x जो कि बिलोंग करते हैं आपके, ये बिलोंग वाला शब्द है, बिलोंग करते हैं आपके, किससे बिलोंग करते हैं, ये नेचुरल नंबर से बिलोंग करते हैं, belongs to N, belongs to अकेला एन नहीं बल्कि एन स्क्वायर है, यानी कि वन का स्क्वायर है यहाँ पर, ये टू का स्क्वायर आई थिंक, हाँ ये थ्री का स्क्वायर है, ये फोर का स्क्वायर है, ये फाइव का स्क्वायर है भाई, ठीक है ना। तो N square belong to N square भाई, where N is equal to N is equal to N, यानी कि natural number, N is equal to natural number भाई, ठीक है ना, N is equal to natural number. इस तरीके से हम इसको शो कर सकते हैं, इसको दर्शा सकते हैं, दिखा सकते हैं भाई, ठीक है ना। क्लियर होगी बात यहाँ तक। इसके बाद एक क्वेश्चन और ले लेते हैं, शायद एक क्वेश्चन और है आपका, which of the following set are null set. इनमें से बताना है आपने कौन सा नल सेट है, इनमें से आपने बताना है। एक बार इसमें ये ब्रैकेट नहीं दी गई है, यहाँ पे आप अकेला ये लिख सकते हो, यानी कि ये ऑप्शन है, एक ये ऑप्शन है, एक ये ऑप्शन है, एक ये ऑप्शन है, एक ये ऑप्शन है। तो आपने बताना क्या है, आपने बताना है इनमें से नल सेट कौन सा है। आपने क्या बताना है, इनमें से नल सेट कौन सा है। तो ये तो नल सेट नहीं है, इसमें भी फाइव डला हुआ है, ये भी नल सेट नहीं है, तो ये नल सेट है, इस तरीके से दर्शाया जा सकता है, बिल्कुल दर्शाया जा सकता है। और ये भी नल सेट है, इस तरीके से भी दर्शाया जा सकता है, बिल्कुल दर्शाया जा सकता है। तो दोनों C and D both are correct answer, C and D both are correct answer हो जाएगा, ठीक है ना। तो ये आज हमने ये चीज़ें देखी हैं, सेट से रिलेटेड चीज़ें देखी हैं, जिसमें हमने सेट को डिफाइन कैसे किया जाता है। हाँ, एक चीज़ इसमें रह गई है शायद, एक चीज़ इसमें शायद शायद रह गई है। अगर कोई एलिमेंट आपका, अगर कोई एलिमेंट जैसे x के अंदर कोई एलिमेंट है, x belongs to, यानी कि a में कोई एलिमेंट पड़ा है तो इस तरीके से उसको दिखाया जाता है। अगर नहीं पड़ा तो इस तरीके से उसको दिखाया जाता है कि x जो है a के अंदर शामिल नहीं है, ठीक है ना। जैसे मान लीजिए कि a कोई सेट है जिसके अंदर पड़ा है वन टू थ्री फोर, ठीक है ना। अगर मैं कहूँ फोर इसके अंदर है तो x belongs to a, बिल्कुल राइट आंसर। अगर मैं कहूँ फाइव ए के अंदर है तो नहीं, five is not element of a या five is not a member of a, a का फाइव मेंबर नहीं है। तो इस तरीके से दर्शाया जाता है भाई। तो ये था आज का आपका टॉपिक सेट के बारे में, जिसके सेट के ऑपरेशन जो है हम नेक्स्ट टॉपिक जो है सेट के ऑपरेशंस या सेट की सारी चीज़ें हम पढ़ेंगे। आज के लिए इतना ही था, सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच, जय हिंद भाई सभी को।